नमस्कार, स्वागत है आपका ABP Ganga डॉट कॉम देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं लवी गुम्बर और आज हमारे साथ हैं प्रदेश के युवा, देश के युवा, जिनसे हम जानेंगे क्या है उनका नज़रिया देश को लेकर, प्रदेश को लेकर, क्या है उनकी सोच, कौन-कौन से चैलेंजेस हैं और उनको फेस करने के लिए उनकी क्या तैयारी है। आप सभी का ABP Ganga डॉट कॉम पर बहुत-बहुत स्वागत है और आज हम युवाओं की बात करने वाले हैं। आप सभी की जो चर्चा है आप ही के नज़रिए से हम जानने की कोशिश करेंगे क्या चैलेंजेस हैं, क्योंकि अब एक पड़ाव खत्म होने वाला है और एक नई ज़िंदगी शुरू होने वाली है। अब क्या चैलेंजेस हैं? सबसे पहले मैम आप अपना नाम बताइए और बताइए कि क्या चैलेंजेस देख रही हैं।
Hi, my name is मेघना एंड मेरे लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि I had to prepare for my entrance exams as well as for my college exams at the same time, पर I I feel I was successful in doing that and मेरा सक्सेसफुली एडमिशन हो गया है एमबीए के लिए। सो
और आगे फ्यूचर के प्रोस्पेक्ट्स किस तरह से देखती हैं, क्या बनना चाहती हैं और क्या लग रहा है कि क्या देश में अभी इस तरह की संभावनाएं हैं, क्या स्कोप है आपके लिए?
I feel कि अभी तो बहुत सारा डेवलपमेंट हो ही रहा है ऑब्वियसली। सो एमबीए करने के बाद तो बहुत अपॉर्चुनिटीज़ I will have. तो अभी मैंने इतना भी लॉन्ग टर्म बेसिस पे नहीं सोचा है, I am running on short term basis, तो आगे का देखते हैं।
जी, आपसे जानना चाहेंगे आपका क्या नाम है और क्या संभावनाएं हैं? अगर रोज़गार की बात करें, क्या लगता है अभी इंडिया में जो सिनेरियो चल रहा है, जो राजनीतिक परिदृश्य चल रहा है, कितने चैलेंजेस हैं युवाओं के सामने?
जी, मेरा नाम अनुभव है और जहाँ तक लगता है कि अगर आपके पास बहुत अच्छी एजुकेशन डिग्री है तो आपके लिए रोज़गार की कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। और एमिटी आपको यहाँ पे बहुत अच्छे सुविधाएं देते हैं जिससे आप अपनी नॉलेज को एनहेंस कर सकते हैं और इससे आप अपने लाइफ में कुछ भी कर सकते हैं। बस यही बोलना।
जी जी, आपसे जानना चाहेंगे आप क्या देखती हैं किस तरह से अभी जो देश में हालात चल रहे हैं और जिस तरह की मेहनत आजकल युवा कर रहे हैं, बहुत सारी टेक्नोलॉजी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे मुद्दे भी हैं, आपको कोई परेशानी आती है किस किस तरह का आप चाहते हैं कोई बदलाव होना चाहिए, कोई सुधार देखते हैं?
सुधार तो होने ही चाहिए, चेंजेस कांस्टेंट कुछ भी नहीं रह सकता। In economics we also study कि चेंजेस कंटिन्यूसली होने चाहिए, तो अकॉर्डिंग टू मी चेंजेस हो रहे हैं, धीरे धीरे हो जाएंगे। एंड जो अभी की कंडीशन है वी आर डेवलपिंग, तो मुझे नहीं लगता कि, और अभी इलेक्शंस भी हैं तो उसकी वजह से जो अभी स्टेबिलिटी है वो I hope आगे भी रहेगी। और पढ़ रहे हैं, आगे देखते हैं, लेट्स सी।
जी, क्या लगता है आपको युवाओं को सुना जाता है, उनको समझा जाता है, क्योंकि बहुत सारी उम्मीदें हैं और पूरे देश को उम्मीदें हैं आप लोगों से, आप आने वाले कल का भविष्य हैं, क्या प्लानिंग है, क्या तैयारियां हैं, क्या सोच है?
Uh, मेरे हिसाब से we are the future of the Indian Indian we are the future of India. So according to me our skills, whatever we are being taught, it is not that apt, so it needs certain changes and changes धीरे धीरे आ रहे हैं। जैसे जैसे नई पार्टीज़ आएंगी, जैसे जैसे नया नया सिनारियो बनेगा, नई नई प्रॉब्लम सामने आएंगी, उसका नया नया सोल्यूशन भी आएगा एंड मेरे को लगता है वो धीरे धीरे ही होगा सब कुछ।
जी, अगर राजनीति की बात करें तो आपको क्या लगता है, क्या स्कोप है, क्या आज देश का जो युवा है वो राजनीति में जाना चाहता है?
अ, राज मेरा नाम निकिता है। तो राजनीति में बहुत सारी परेशानियाँ भी हैं, बट मतलब हमारे ऊपर एक वो भी होता है कि हम सुधार कर सकते हैं देश का। तो ऑब्वियसली मतलब हम सब चाहेंगे कि सुधार हो देश का, तो इसलिए हम चाहेंगे कि हम राजनीति में जाके डेवलपमेंट कर पाएँ और अपनी जो भी स्टडीज़ करी हैं हमने उसका यूज़ कर पाएँ प्रॉपरली। तो राजनीति में जाने में मेरे को नहीं लगता कोई हर्ज होगा हमें।
जी, और लोगों से भी बात करते हैं, बहुत सारे युवा अभी हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी क्या सोच है उनसे जानने की कोशिश करते हैं। मैम आपका नाम और आप बताइए किस तरह के चैलेंजेस आप देखती हैं फ्यूचर में और क्या लगता है, क्या अभी जो सिनेरियो चल रहा है, देश में चुनाव भी चल रहा है, क्या कुछ जो सिस्टम है उसमें बदलने की कुछ गुंजाइश नज़र आती है?
अ, मेरा नाम दीक्षा है और ऑब्वियसली एजुकेशन सिस्टम जो है उसको थोड़े से चेंजेस चाहिए हर एक स्टेज पे, तो अगर वो चेंजेस होंगे तो बेटरमेंट ही आएगा। So I believe changes are important.
जी, आपको क्या लगता है, क्या जिस तरह से अब इतने कंपटीशन बहुत है, बहुत सारे युवा हैं और बहुत सारी समस्याएं भी हैं उनके सामने, क्या लगता है इतनी पढ़ाई करने के बाद, इतनी मेहनत करने के बाद, इतना पेरेंट्स फी स्ट्रक्चर इतने हाई हैं, उसके बावजूद अगर नौकरी नहीं मिलती तो बहुत सारी मुश्किलें भी होती हैं?
Uh, my name is Priyam Pandey. I think one of the biggest challenges how to take the theory that we learn in college and apply it practically. And I think Amity University has been really successful in that because we've been given opportunities to explore ourselves, to understand the theories and also apply it. So I think if we concentrate on learning our, um, our concepts, our theory, and then also concentrate on how to apply them, the youth will benefit. And uh, that's why I would like to acknowledge uh, Amity's help in that, as I've uh, uh, taken admission at ESCP Europe for Masters in Management.
जी, तो ये युवा हैं और युवा के मन की बात है, युवा जो हैं बहुत सारे उनकी उम्मीदें हैं और लोगों से बात करते हैं और स्टूडेंट से बात करने की कोशिश करते हैं, उनसे जानते हैं कि उनके मन में क्या उधेड़बुन चल रही है। मैम आपसे जानना चाहेंगे, अभी जो आपने सिनेरियो देखा और जो तैयारियां की हैं, क्या चैलेंजेस देखती हैं आप फ्यूचर को देखकर?
मेरा नाम तान्या है। फ्यूचर को देख के एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ की बहुत ज़्यादा वो रहती है कि एम्प्लॉयमेंट इतनी है नहीं, युवाएँ बहुत सारे हैं पर इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं हैं। तो ये हो सकता है कि जो नई सरकार आ रही है वो मे बी नई अपॉर्चुनिटीज़ लाएँ ताकि जो हम एजुकेशन, जो भी हम स्किल सीखते हैं हम उसको अप्लाई कर पाएँ और इस देश का विकास हो पाए। तो यही चैलेंजेस हैं कि उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है युवाओं के लिए।
ऐसा क्यों लगता है कि क्यों नहीं है? क्योंकि इतना सब कुछ बन रहा है, इतने इंस्टीट्यूट्स हैं, हर साल इतने बच्चे पास होते हैं, अच्छे नंबर आते हैं, लेकिन बावजूद उसके एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पा रहा, क्या वजह लगती है?
हम्म हम्म हम्म। क्योंकि बच्चे पास बहुत हो रहे हैं बट उतने ऑफिसेज नहीं है, उतनी पोस्ट नहीं है, मतलब सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड उतनी नहीं है। तो या तो लोगों को हमें मोटिवेट करना चाहिए कि वो खुद का बिजनेस खोलें, एंटरप्रेन्योरशिप में घुसें, जैसे हम इकोनॉमिक्स में भी पढ़ते हैं, तो उनको उसके लिए मोटिवेट करना चाहिए क्योंकि वही डिमांड सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है। तो यही मैं सोचती हूँ कि एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करना चाहिए।
जी जी, बहुत सारे युवा हैं और अपनी अपनी राय वो दे रहे हैं।
यही।
मैम आपको क्या लगता है जिस तरह से जो समस्या है अनएम्प्लॉयमेंट की भी इश्यूज हैं, लेकिन क्या लगता है कि जो युवा हैं आने वाले समय में इस चैलेंजेस को फेस करने के लिए तैयार हैं? क्या सोल्यूशन देखते हैं, क्योंकि युवा बहुत जागरूक हैं।
अ, मेरा नाम पौलमी है और सॉल्यूशंस बेसिकली यही है कि उनको अपना स्किल डेवलपमेंट करना है, जो आजकल के यूथ कर ही रहे हैं, वो एक दूसरे के साथ कंपटीशन करके कोशिश कर रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सीखें, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई भी करें। तो वही चीज़ है कि उन्हें अगर ये सोचना पड़ेगा कि अगर हमें कहीं और अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है तो हमें अपने अपॉर्चुनिटीज़ खुद बनाने पड़ेंगे ताकि हम एम्प्लॉयमेंट ढूंढ सकें, क्योंकि जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है वो तो स्लोली ही बढ़ेंगे, क्योंकि जैसा था डेवलपमेंट आ तो रही है बट स्लो एंड स्टेडी है, तो हमें उसका वेट तो करना ही पड़ेगा। लेकिन अगर इतने सारे पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो ही रही है तो हमें खुद के अपॉर्चुनिटीज़ खुद ढूंढने पड़ेंगे through business opportunities and all of that.
जी, तो हर तरह के चैलेंजेस फेस करने के लिए युवा तैयार हैं और स्टूडेंट से हम बात करेंगे। मैम, आप नाम बताएं और आप बताएं कि अब जो टेक्नोलॉजी है, बहुत सारे स्किल डेवलपमेंट की बातें हो रही हैं, क्या लग रहा है वाकई इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ आप लोग खुद क्रिएट कर पाएंगे?
अ, मेरा नाम अनीशा है और आजकल काफ़ी स्किल डेवलपमेंट जैसे हम सीख रहे हैं, काफ़ी कंपटीशन है, काफ़ी स्किल डेवलपमेंट हो रही है एंड धीरे धीरे टेक्नोलॉजीज़ हैं बट उनको सही तरह से यूज़ करना और सही डायरेक्शन में जाना वो एकदम धीरे धीरे ही होगा एंड uh, सबको जैसे सब कम्पीट कर रहे हैं उनको एक साथ एक दूसरे के साथ बढ़कर चलना पड़ेगा, ना ही कि एक दूसरे को कंपटीशन के उससे देखना पड़ेगा।
जी जी जी। आपसे जानना चाहेंगे हम, देश या प्रदेश की अगर बात करें, किस सिनेरियो में हम आगे बढ़ रहे हैं, क्या सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं या अभी और आप देखते हैं कि बहुत सारी चुनौतियां हैं, कुछ बदलाव होने चाहिए और बहुत सारा जो सिस्टम है उसमें सुधार होना चाहिए?
Uh, my name is Utkarsh Khanna. Basically, I think that uh, we are to we are heading towards we are heading towards changes, and uh, uh, I feel the development development is taking place. Just the changes that are required are the educational changes. We are basically following a very uh, orthodox structure. हमें actually uh, corporate field में जो skills required हैं वो उनको uh, acquire करने में uh, ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। That's the thing that educational structure is lacking. Plus employability जैसे बढ़ेगी with the coming up of new government, वो वो तो that will take place obviously, but वो एक स्लो और स्टेडी चीज़ है। बट uh, सब लोग अपने स्किल सेट जैसे जैसे बढ़ाएंगे उनकी वैसे वैसे चांसेस एक कॉर्पोरेट लाइफ में या एक जॉब लगने में उनकी हेल्प करेगी।
जी, आ, वहीं अगर सजगता की बात करें, क्या लगता है आज का जो युवा है वो नई सरकार चुनने में जो अपनी भूमिका है वो भी अदा करता है, क्या देश में जो तमाम मुद्दे हैं उनकी भी समझ रखता है?
डेफिनेटली uh, आज से पाँच साल पहले की बात की जाए तो उससे तो बहुत ज़्यादा कंपैरेटिवली हम लोग the youth is taking place, specially after coming up of BJP.
The politics और the scenario, the role which we think that we have in the development of the country by selecting a good government, वो ऑब्वियसली बड़ा है। The youth is participating now and yes, that's that's a good trend now.
जी, और युवाओं से बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि क्या जो सरकारें हैं उनके जो तमाम एजेंडा हैं, जो वादे किए गए, क्या वो उससे संतुष्ट हैं या वो चाहते हैं कि आने वाले समय में कुछ और करने की गुंजाइश है। क्या लगता है आपको, आप का क्या नज़रिया है जो अभी जो आपने समझ देखी, आपने जो देखा कि पॉलिटिकल सिनेरियो है, तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं, जो बड़े-बड़े वादे किए जाते हैं, क्या लगता है कि स्टूडेंट्स को क्या चाहिए और क्या पॉलिटिकल पार्टीज़ उसको समझ पा रही हैं, एड्रेस हो पा रही हैं?
आई थिंक कि काफ़ी हद तक ये इशू एड्रेस्ड ही है और uh, बहुत सारे चेंजेस नीडेड हैं, बट वो टाइम के साथ ही आएंगे। हमें गवर्नमेंट को टाइम देना ही पड़ेगा, जो हम अभी समझ नहीं पा रहे कि इतने शॉर्ट स्पैन में इतने सारे चेंजेस करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। तो डे बाय डे जैसे यूथ इंक्रीज़ हो रहा है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ रही हैं और उसको बढ़ने में टाइम लगेगा।
जी, लेकिन क्या आप लोगों को लगता है कि क्या एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ की बात हो रही है देश में, वाकई उसको गंभीरता से लिया जा रहा है इस चैलेंज को?
हाँ, उसको गंभीरता में लिया ही जा रहा है। जैसे हम देख सकते हैं अभी डिजिटल इंडिया आया, मेक इन इंडिया आया, तो ऐसे ऐसे गवर्नमेंट स्टेप्स तो ले ही रही है, बट इन सारी पॉलिसीज़ ये बहुत अभी नई आई हैं, तो अभी इन्हें टाइम तो लगेगा ही पूरा सेटअप होने में और पूरा इस्टेब्लिश होने में। एंड अभी इन सब के बारे में इंफॉर्मेशन और नॉलेज अभी जब स्प्रेड होगी तभी इनके अंदर प्रगति आएगी।
जी, आपसे जानना चाहेंगे आपके क्या पॉलिटिकल व्यूज़ हैं, जिस तरह से अलग-अलग गवर्नमेंट्स ने काम किया है, अगर देश की बात करें या प्रदेश की बात करें?
Uh, my name is Ashita, and I think that the government, the present government, is doing very well in developing uh, our country. But one thing that they are lacking is they are not promoting the public sector. The public sector contributes a lot in employment creation for the youth, and so this should be the main focus of the government which is coming up.
जी, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो युवा लोग यहाँ पर एड्रेस कर रहे हैं, कह रहे हैं कि चैलेंज बहुत बड़ा है, लेकिन जिस तरह से वो काम हो रहे हैं देश में, प्रदेश में, कहीं ना कहीं उन्हें उम्मीद है कि आने वाले समय में ये सारे चैलेंजेस जो हैं वो पार कर लेंगे, वो फेस करने के लिए तैयार हैं, इस नई दुनिया में कदम रखने के लिए तैयार हैं और अपने लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो खुद क्रिएट करने के लिए भी तैयार हैं। तो युवाओं के मन की बात हमने जानने की कोशिश की, उनसे बात किया, किस तरह का जो सिनेरियो है, आ, आ, कुछ और आप लोग ऐड करना चाहें, कुछ बताना चाहें, कोई आपके सजेशन हो, सुझाव हो?
Uh, मेरे अकॉर्डिंग सिर्फ एम्प्लॉयमेंट पे फोकस करना, एम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है बट uh, उसके लिए हमारे एजुकेशन सिस्टम में भी चेंज लाने पड़ेंगे, जो मैं नहीं जानती या मुझे नहीं लगता कि हम लोग इतना फोकस कर रहे हैं। लाइक उत्कर्ष ऑल्सो सेड कि बहुत ऑर्थोडॉक्स एजुकेशन सिस्टम हम फॉलो कर रहे हैं, अनटिल एंड अनलेस हम लोग प्रैक्टिकल स्किल्स uh, करें, स्किल डेवलपमेंट करें, तो एजुकेशन में चेंजेस लाएं, तब तक एम्प्लॉयमेंट में चेंजेस लाने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि कंपनीज हैं वो एम्प्लॉय कर रही हैं बट उनको स्किल्स चाहिए। So we should focus on skill development more and we will definitely get jobs.
आपको लग रहा है इतनी जल्दी हो पाएगा ये?
Um, नहीं, ऑब्वियसली थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, बट um, मोदी सरकार इस तरफ बढ़ रही है, uh, वो दिख रहा है, चेंज आ रहा है, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है, तो धीरे धीरे सब होएगा।
जी, और जो तमाम पार्टीज़ हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, क्या लग रहा है कि उनके पास वो विचार क्षमता है जो युवाओं को चाहिए वो देने के लिए तैयार हैं, या तमाम जो मुद्दे हैं जो वादे कर दिए जाते हैं लेकिन वादे कहीं ना कहीं पीछे छूट जाते हैं, जब इलेक्शन आते हैं तो आ, किसी और चीज़ पर वोटिंग हो जाती है?
Um, अभी तक ऐसा था, पर पाँच साल पहले से ऐसा नहीं है, uh, वरना इतना सारा चेंज तो दिखता नहीं। ऑब्वियसली um, प्रोमिसेस तो होते ही हैं इलेक्शन से पहले, पर धीरे धीरे चेंज दिख रहा है एंड होएगा। All of us are very positive.
चलिए, लोग पॉजिटिव हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि धीरे धीरे ही सही लेकिन बदलाव ज़रूर आएगा। किस तरह का बदलाव जो है आप उम्मीद कर रही हैं आने वाले पाँच साल में या दस साल में देखने को मिलेगा या होना चाहिए?
डेवलपमेंट हाँ, और ऑब्वियसली यूथ के लिए अपॉर्चुनिटीज़ हों और uh, उन्हें ढूंढनी ना पड़े, उन्हें एटलीस्ट अपने uh, जितना वो uh, अपने स्किल्स जितना वो सीखते हैं वो उतना अप्लाई भी कर सके। एंड ऑल्सो जैसे सब बाकियों ने भी कहा कि एजुकेशनल उसमें भी थोड़े चेंजेस आने चाहिए from orthodox to application based, तो वो भी आएंगे बट टाइम लगेगा थोड़ा।
चलिए, टाइम लगेगा लेकिन बहुत सारा कुछ है जो इन युवाओं के मन में है और ये अचीव करना चाहते हैं। आज की जनरेशन है जो जिम्मेदारियों को निभाना जानती है, जिन्हें पता है कि क्या चैलेंजेस हैं और किस तरह से उन्हें फेस करना है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी युवाओं का, सभी स्टूडेंट्स का हमसे बात करने के लिए। तो A B P Ganga dot com पर हमारे साथ ये युवा लोग थे और हमने इनसे खास बातचीत की। आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारी वेबसाइट को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप उसको लाइक कर सकते हैं, अपने सजेशंस दे सकते हैं। हमारे साथ YouTube पर, Facebook पर और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं और अपने सजेशन हमें ज़रूर भेजिए। आज की इस बड़ी चर्चा में बस इतना ही। एम एच ABP Ganga पर आप लगातार अपडेट्स के लिए लॉग ऑन करते रहिए। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Keep watching A B P Ganga dot com.